जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, यहाँ पर आप सबको बहुत ही आसानी से क्लियर करने वाला हूँ ये समकोण शब्द का आखिर क्या मतलब है। गाइज यहाँ पर हम आसानी से समझेंगे समकोण किसे कहते हैं, समकोण क्या है। तो भाई साहब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं समकोण, ओके, और समकोण को इंग्लिश में right angle कहते हैं। यहाँ तक आप सबको क्लियर रहा होगा। भाई साहब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर आसानी से आप सभी को दिख रहा होगा कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को लंबवत काटती है तो समकोण बनता है और समकोण का मान 90 डिग्री का होता है। यहाँ पर आप आसानी से ध्यान दीजिए, कह रहा है कि जब दो रेखाएं, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, एक ये वाला रेखा और दूसरा ये वाला रेखा, ये रेखा और दूसरा ये वाला रेखा, ये एक दूसरे को लंबवत काट रही है या नहीं काट रही है। मतलब ये कि ये सीधा सीधी आप सबके सामने ये काट रहा है या नहीं काट रहा है। तो आप देख पा रहे हैं कि ये ऐसे और ऐसे काट रहा है। तो यहाँ पर ये जो आकृति बना है ना, ये हमारा समकोण का है। यहाँ पर जो आकृति बना है ये किस चीज का है, समकोण का है। तो आप कैसे जानेंगे, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, समकोण में यहाँ पर जो भी कोण बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा। मतलब यहाँ पर जितने भी कोण बन रहे हैं वो 90 डिग्री के बन रहे हैं। तो भाई साहब समकोण में आपको यही ख्याल रखना है कि जब भी कोण बनेगा तो वो 90 डिग्री का होगा। जो कोण 90 डिग्री का होगा वो कोण को हम बोलेंगे समकोण। गाइज समकोण आपको आया कि नहीं आया, आपको आसानी से यही ख्याल रखना है कि 90 डिग्री का कोण बनेगा तो वो हमारा समकोण कहलाएगा। ओके, और समकोण कब बनेगा, जब भाई साहब सीधा सीधा यानी लंबवत काटती है ना रेखा, तो यहाँ पर जो भी आकृति बना है यही आकृति हमारा समकोण है। ओके, आसानी से आप सबको आ गया होगा। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी प्राप्त हो गई हो। तो भाई साहब मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब तो करना भूलना मत। Bye bye, take care.